Welcome friend, Yukti IAS के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का स्वागत है। Yukti IAS के द्वारा जो D, D, daily current affairs class Prince Jaiswal sir के द्वारा लिया गया, उसी का मैं एमसीक्यू आज ले ले रहा हूँ, जिसमें विभिन्न जो प्रश्न आपको टॉपिक दिए गए, जैसे सूक्ष्म और लघु मध्यम आकार के उद्यम दिवस, और भी जो टॉपिक रहे हैं उससे जो एमसीक्यू बनते हैं उससे संबंधित जो महत्वपूर्ण एमसीक्यू है उसको मैं आज लेक्चर में शामिल करूंगा और कोशिश करूंगा आप लोगों को और बेहतर तरीके से समझाने का। उससे पहले आप लोग जो भी क्यूरी रहे एग्ज़ाम को लेकर, BPSC, UPSC, PCS टॉपिक को लेकर, इंटरव्यू, मेंस, पीटी इत्यादि, जिसी के संदर्भ में आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप दिए गए नंबर से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। जो भी नंबर दिया गया है इस पर आप उसे WhatsApp group से डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ विभिन्न प्लेटफॉर्म बना हुआ जैसे YouTube, WhatsApp, Facebook group, Telegram group, सभी से जुड़िए, क्योंकि pdf आपको टेलीग्राम पर ही अवेलेबल हो सकेगा। तो इसलिए pdf प्राप्त करने के लिए इन सब ग्रुपों से आपको जुड़ना होगा। जायसवाल सर के द्वारा जो करंट लिया गया, आप लोग कल इसका वीडियो आप लोग देखा देखे होंगे, जैसे आपको पता चला ही होगा क्या टॉपिक को किस तरह कवर किया गया है Yukti IAS के द्वारा। और प्रयास यही है कि आप लोग को बेहतर से बेहतर और आसान तरीके में चीज़ों को समझाने का। ये टॉपिक क्यों महत्वपूर्ण है, इन सब चीज़ों को लेकर इनको क्यों करंट daily current affairs में शामिल किया गया है, तो आप समझ सकते हैं। जब दिन भर के डेली के जो करंट होते हैं उसमें केवल दो से तीन टॉपिक अगर शामिल किया गया तो वो महत्वपूर्ण खुद में स्वयं होगा। उसके अतिरिक्त ये एग्ज़ाम के लिए बहुत ही रिलेवेंट नज़र आता है, ये पीटी हो प्लस मेंस हो, इसलिए टॉपिक को मेरे द्वारा शामिल किया गया है। और टॉपिक को आप बेहतर तरीके से देखे होंगे कल किस तरह हर डायग्राम से उसके टॉपिक के हर डायग्राम को इसमें शामिल किया गया है, क्यों महत्वपूर्ण होता है। साथ ही साथ कुछ आपको यहाँ पर पिक्चर्स भी मिलेंगे जिसमें उस टॉपिक से संबंधित कुछ बातें यहाँ स्पष्ट की जाती है, तो आप पिक्चर को भी अच्छे से कवर कीजिएगा। जैसे एम एम एस एम ई का क्लासिफिकेशन ओल्ड क्या था, न्यू क्या है, इसके बीच तुलनात्मक अध्ययन आप स्वयं कीजिए, क्योंकि परीक्षा में यहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं पीटी के संदर्भ में, मेंस में। जैसे BPSC मेंस में ही डायरेक्ट इससे प्रश्न पूछा गया था, एमएसएमई की परिभाषा क्या होती है उसको स्पष्ट करने के लिए। तो किसी भी चीज़ को आप हल्के में ना लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो भी दिया गया है वो किसी उद्देश्य से दिया गया है और बेहतर यही होगा कि मेरे Yukti IAS पर विश्वास कीजिए, मुझ पर विश्वास कीजिए और बेहतर से बेहतर करने का प्रयास करिए। चलिए आज का एमसीक्यू देखते हैं क्या है। तो एमसीक्यू के तौर पर शामिल किया गया है उसे इसी टॉपिक जो दिया गया है, जो टॉपिक दिया रहा था उसी से रिलेटेड एमसीक्यू होता है। तो आप टॉपिक को बेहतर तरीके से पहले देखिएगा, उसके बाद मैं एमसीक्यू इसका लेकर आऊँगा ताकि आप लोगों का रिवाइज हो। और एमसीक्यू आपको कुछ घंटों के बाद आएगा, ऐसा नहीं कि वीडियो जैसे ही अपलोड होगा उसका तुरंत बाद, क्योंकि ये साथ साथ ये भी देखना चाहता हूँ जैसे कि आप लोगों को इस टॉपिक पर जो भी टॉपिक आप सब करंट में शामिल किए गए उस टॉपिक को लेकर आप कितने सीरियस हैं, आपको कितने चीज़ कितनी चीज़ों को आपने गेन किया है और आप इसमें कितने खरे उतरते हैं, ये सब चीज़ों को लेकर, क्योंकि परीक्षा आपको परीक्षा में अगर ये प्रश्न पूछे जाते हैं तो उससे आप एक भी प्रश्न उससे आप लोगों को गलती ना हो, इसके संदर्भ में ये चीज़ें ऐसी अपनाई जाती है। और जो पुराने स्टूडेंट हैं उनको बेहतर पता है कैसे प्रश्नों को पूछा जाता है। तो सबसे पहले देखते हैं, पहला प्रश्न है कि सतत विकास लक्ष्य लक्ष्य जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है, एसडीजी है, क्रियान्वयन में सूक्ष्म लघु और मध्यम आकार के उद्योगों के योगदान को मान्यता देने हेतु एमएससी में एमएसएमई जो दिवस है वो कब मनाया जाता है? 26 जून, 27 जून, 28 जून, 29 जून। ये वन डे एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर 27 जून होगा। ये प्रश्न कहाँ से लिया गया है आप देखिए, एमएसएमई का टॉपिक आइए और प्रश्न यहाँ पर आपको मिलेगा यहाँ पर महासभा के द्वारा 27 जून। हालांकि ये प्रश्न में सारे जो पॉइंट्स दिए गए हैं रेड कलर करके वो ऑब्जेक्टिव के संदर्भ में आपको नज़र आएंगे। यहाँ पर इससे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, पर प्रश्नों एमसीक्यू में शामिल उन्हें किया जा सक किया जाता है जो और टॉप रैंक के जो पॉइंट होते हैं जो परीक्षा में अमूमन पूछे जाते हैं। प्रश्न यहाँ से भी पूछे जा सकते हैं, जैसे सतत विकास लक्ष्य, सूक्ष्म और मध्यम लघु उद्योग जो आकार है उसके लिए जो एमएसएमई दिवस मनाया तो वो किसके द्वारा मनाया मनाया गया, तो सतत विकास लक्ष्यों की पूर्ति किस उद्देश्य से मनाया गया, ये किसके द्वारा पारित किया गया, तो संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा। यह कब हुआ, तो 2017 में हुआ। ये इसमें 2017 में क्या था, इसका थीम था क्या, क्या था कार्य, किस नाम से शुरू किया कार्यक्रम, इसके थीम को पूछा जा सकता है। फिर एजेंडा इसका क्या रहा, ये एजेंडा पूछा जा सकता है। महत्व के संदर्भ में प्रश्न पूछे जा पूछे जा सकते हैं, कितना, कितने देशों के द्वारा, तो ये किस रूप से प्रभावित होता है, इससे संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। औपचारिक और अनौपचारिक रोजगारों के संदर्भ में पूछे जा सकते हैं। ग्रीन रिकवरी किस संदर्भ में आया हाल ही में चर्चा, इससे प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। इसके थीम क्या है, देखिए एमएसएमई की थीम की the key to inclusive and sustainable recovery के संदर्भ में इसका थीम था। भूमिका क्या है, इससे आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। भारतीय भूमिका में जीडीपी में कितना योगदान है एमएसएमई का, कुल निर्यात में लगभग कितना योगदान है, इससे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। आपको कितने लोगों को रोजगार देता है, इससे संबंधित प्रश्न प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो देखिए जो भी लाइन यहाँ दिया हुआ रेड कलर का, उससे प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं, इसलिए इसे रेड कर दिया गया है। और आप इसे बेहतर तरीके से देखिएगा, नोट बनाइएगा इस पर, और निश्चिंत होकर अगर एमएसएमई का क्वेश्चन आ गया टॉपिक किसी भी संदर्भ में, इससे बाहर आपका कोई प्रश्न नहीं होगा, इसकी गारंटी यहाँ पर आपको मिलेगा इस pdf के द्वारा, क्योंकि वो सारे डायग्राम को इसमें शामिल कर दिया गया है जो परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो तो DNA, फिर इसके बाद परिभाषा से आपको प्रश्न पूछा जा सकता है, जैसे मेंस में, BPSC मेंस में परिभाषा आया था। पीटी से आपको पूछ सकता है, ओल्ड से क्या इसका परिभाषा था, इसमें कितने स्मॉल को कितना बोला, मीडियम कितना, माइक्रो क्या था। मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर में कैसे माइक्रो, स्मॉल और मीडियम को बांटा गया, उसके डायग्राम को पूछ सकता है। न्यू परिभाषा के अनुसार कैसे क्लासिफिकेशन किया गया है, तो इसे देखा जा सकता है। तो विभिन्न जो फिर उसके बाद जो भी आपको नवा, जो भी अब सरकार द्वारा एमएसएमई के बढ़ावा के लिए जो सरकार द्वारा चलाई जा रही योजना है, उससे संबंधित प्रश्न पूछ सकता है, जैसे ब्याज सर्वे सबवेंशन योजना, सूक्ष्म लघु उद्यम क्लस्टर विकास योजना, नवाचार उद्यम, ग्रामीण उद्यम और उद्यमिता को बढ़ावा देने की योजना, इससे संबंधित आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। चैंपियन पोर्टल क्या है, इससे प्रश्न पूछा जा सकता है। तो कहने का अर्थ ये है कि अगर एक एमसीक्यू पूछा गया है तो केवल एक ही एमसीक्यू इसमें शामिल नहीं है daily current affairs DCA में, इसमें बहुत से करंट है, आप लोग बेहतर तरीके से इसको देखिए। सेकेंड क्वेश्चन पर चलिए आते हैं। सेकेंड क्वेश्चन आपको क्या है, ड्रग और अपराध पर संयुक्त राष्ट्र कार्यालय यूएनओडीसी जो की स्थापना कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ संतानवे, अंठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार। तो इसका सही आंसर क्या होगा? वर्ष उन्नीस सौ संतानवे। तो ये प्रश्न कहाँ से पूछा गया है? वर्ल्ड ड्रग्स जो रिपोर्ट आया है उसके संदर्भ में प्रश्न पूछा गया है। तो उससे पहले आपको देख रहे होंगे इसमें रेड कलर से पॉइंट आउट किया गया, उसे आप लोग देखिएगा। और कब इसमें भारत चीन 2011, 12, 18 प्रमुख डार्क बॉर्डर की स्थापना जो कॉन्सेप्ट था क्या है उसमें देखिएगा। अब देखिए प्रश्न यहाँ से पूछा गया है, वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में इसकी स्थापना की गई थी UNODC का। वर्ष 2002 में इसे अपराध मुक्त संयुक्त राष्ट्र कार्यालय के रूप में नामित किया गया। तो इस यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इसकी स्थापना कब की गई? United Nation International Drug Control Programme तथा संयुक्त राष्ट्र अपराध निवारण अपराध निवारण और आपराधिक न्याय न्याय विभाग के द्वारा संयोजन से इसका स्थापना किया गया था। और अन्य प्रयास क्या है इसके? प्रति वर्ष छब्बीस जून को इसको खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। तो यहाँ से प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं, जैसे यहाँ पर पूछा भी गया है, नशीली दुरुपयोग के लिए अवैध तस्करी के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जा सकता है? छब्बीस जून को। यहाँ पर देखिए सत्ताईस जून, अट्ठाईस जून, उनतीस जून है बस, तो छब्बीस जून। तो एमसीक्यू, तीसरा एमसीक्यू में इस तरह शामिल किया गया है। नेक्स्ट है, भारतीय अर्थव्यवस्था सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी में सूक्ष्म लघु एवं मध्यम आकार के उद्यम एमएसएमई का कितना प्रतिशत योगदान है? तो ऑप्शन ए में अठारह प्रतिशत, ऑप्शन बी में इक्कीस प्रतिशत, ऑप्शन सी में अट्ठाईस प्रतिशत और उनतीस ऑप्शन डी में है लगभग तीस प्रतिशत। इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है आपको यहाँ पर मिलेगा एमएससी में भारतीय योगदान देखिए कितना है जीडीपी में तीस प्रतिशत। तो देखिए जहाँ कहाँ से प्रश्न आपको बनते हैं, किस रूप से बनते हैं, तो आप इस तरह जुड़िए ताकि एमसीक्यू को बेहतर तरीके से आप लोग कर सकें। और जो भी दिया जा रहा है DNA में उसे जो daily current analysis में दिया जा रहा है उसे बेहतर तरीके से देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमसीक्यू के क्षेत्र में बढ़ावा देने संबंधी पहल नहीं है, इसमें कौन सा पहल नहीं है तो इसे देखना है। तो पहला क्या है इसे देखते हैं, प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना ये चलाया गया है। सूक्ष्म और लघु उद्यम क्लस्टर विकास योजना कार्यक्रम ये भी शुरू किया गया है। नेक्स्ट है क्रेडिट लिंक्ड कैपिटल सब्सिडी और टेक्नोलॉजी अपग्रेड स्कीम ये क्या है, ये क्या चलाया गया है। चैंपियन पोर्टल ये चलाया गया है। तो इस प्रकार देखते हैं, इसका ऑप्शन एक से अधिक होगा, जैसे BPSC में पूछा जाता है आपको, BPSC में जैसे ऑप्शन ई दिया जाता है, तो सभी चलाए गए हैं प्रोग्राम एमएससी क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए। तो इससे संबंधित आपको यहाँ पर एमसीक्यू, आपको एमसीक्यू से रिलेटेड बातें यहाँ पर मिलेगी। क्या दिया गया देखिए, पहले तो 2006 में इसे अधिसूचित किया गया, उसके बाद प्रधानमंत्री रोजगार योजना सृजन कार्यक्रम, स्फूर्ति कार्यक्रम, नवाचार के लिए ग्रामीण बढ़ावा देने के एस्पायर कार्यक्रम, ब्याज सबवेंशन योजना चलाया गया। नेक्स्ट है सूक्ष्म लघु बचत क्लस्टर योजना जो चलाया गया, क्रेडिट लिंक चलाया गया, चैंपियन पोर्टल चलाया गया। तो देख रहे हैं किस तरह प्रश्न आपको पूछे जा रहे हैं और प्रश्न कहाँ से बनते हैं, आप लोग इसे भी देखिए और सभी टॉपिकों को बेहतर तरीके से कीजिए। और उम्मीद करता हूँ आप लोगों का धीरे धीरे जो भी है इस पर विश्वास बढ़ेगा और आप जो ये DNA दिया जा रहा है आप उसके लिए निश्चिंत रहिए कि आपके सारे करंट को कवर कर लिया जाएगा, क्योंकि इसे ऐसा daily current affairs युक्ति के द्वारा ऐसा ही बनाया जाता है जिससे जो भी करंट के रिलेटेड टॉपिक हो, सब टॉपिक हो, उसके अतिरिक्त भी उसे को रिलेटेड टॉपिक हो, सारे को कवर किया जाता है एक pdf में। और केवल दो से तीन टॉपिक ही आपको डेली करंट में मिलेगा और करंट इसको केवल तीन टॉपिक ना समझे, उससे जितनी लाइन उसमें सब लाइन लिखी गई है, जितने जितने पेज में ये आपको आएगा वो सभी करंट है और उससे प्रश्न सभी से प्रश्न बनने की उम्मीद है और प्रश्न जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो विश्वास करता हूँ आप लोगों को ये अच्छा लगा होगा वीडियो, प्रिंस सर का वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा। अब ये डेली कंटिन्यू आएगा, आप लोग हमसे जुड़िए, अपने दोस्तों का शेयर कीजिए और जो भी क्यूरी हो, जो भी समस्या हो, इस दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप युक्ति से जुड़ सकते हैं। इसके लिए सभी को धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।